Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes. यह हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक रिमझिम भाग तीन है और आज का हमारा टॉपिक है पाठ आठ, बंदर बांट। यह एक नाटक है जो लिखा है श्री हरिवंश राय बच्चन जी ने। नाटक क्या होता है? जैसे आप मूवीज़ देखते हैं और नाटक आते हैं, टीवी में प्रोग्राम्स आते हैं, वो देखते हैं, उन सब के पीछे एक स्टोरी होती है और उस स्टोरी को किस तरीके से लिखा जाता है वो आप इस पाठ में देखेंगे। यह पाठ आप लोगों के लिए एक नई चीज़ है कि किस तरीके से नाटक लिखा जाता है और पिक्चरें किस तरीके से बनती हैं, कितने पात्र होते हैं, पात्र किसे बोलते हैं, जो उस नाटक में या उस फ़िल्म में काम करने वाले जो व्यक्ति होते हैं उन्हें हम पात्र बोलते हैं। चलिए इस नाटक को देखते हैं क्या है बंदर बांट। अब इस नाटक के लिए सबसे पहली चीज़ होती है कि जगह, स्थान मतलब जगह कि कहाँ पर यह नाटक खेला जा सकता है, खुली जगह या कोई बड़ा कमरा, राइट। पात्र, पात्र जैसा कि अभी आपको बताया कि इस नाटक में हिस्सा लेने वाले लोग कौन-कौन लोग इसमें काम करेंगे। एक बंदर है और दो बिल्लियां। सात आठ बरस, बरस मीन्स साल के, सात आठ साल का लड़का बंदर और पाँच छः बरस साल की लड़कियां बिल्ली बन सकती हैं। बंदर के लिए पोशाक, पोशाक मीन्स कपड़े। अब बंदर अगर आप बनाएंगे तो उसे क्या कपड़े पहनाएंगे? पीला चूड़ीदार पजामा। चूड़ीदार एक तरह का स्टाइल होती है लड़कियों के पजामे की। कुर्ता व दुपट्टा, दुपट्टा बोलते हैं चुन्नी को, जो कमर से पूंछ तक निकाल कर बांधा जा सकता है। मुंह पर लगाने के लिए एक बंदर का चेहरा जिसमें आंखों और मुंह की जगह छेद हों। ये तो आपने देखा होगा मुखौटा जो आता है, है ना, उससे पहले वो कहता है कि पीला चूड़ीदार पजामा होना चाहिए, कुर्ता और दुपट्टा हो जो कमर से पूंछ सी निकाल कर बांधा जा सकता हो, इसे कमर पर हम पूंछ की तरह निकाल कर बांध सकते हो। बिल्लियों के लिए क्या पोशाक है? बिल्लियों के लिए वो जो पोशाक है वो बता रहा है कि काली सफ़ेद सलवारें कमीजें, दुपट्टे जो कमर में पूंछ से निकालकर बांधे जा सकते हों, बिल्कुल ऊपर वाले की तरह। साथ ही साथ मुँह पर लगाने के लिए काली और सफ़ेद बिल्ली के चेहरे, फिर वैसे ही जिनकी आँखें और मुँह की जगह पर छेद हो, जिनसे देखा और बोला जा सकता है। सामान क्या क्या चाहिए हमें इस नाटक के लिए? एक मेज चाहिए, एक बड़ा सा मेज पोश। मेज पोश बोलते हैं मेज के ऊपर बिछाने वाला कपड़ा, या एक बड़ी चादर हो, डबल रोटी का टुकड़ा या रोटी का टुकड़ा हो, और एक छोटा सा तराजू, राइट। तो ये सामान हमारे को चाहिए इस नाटक के लिए। कौन कौन से लोग हैं? दो बिल्लियाँ हैं, एक बंदर है, राइट। चलिए पढ़ते हैं पहला दृश्य। अब नाटक में क्या होता है, सीन आते हैं, जैसे मूवीज में सीन आते हैं इसी तरीके से नाटक में सीन आते हैं। पहला दृश्य है और कोई कमरा है। कमरे के बीचों बीच में एक मेज रख के तैयार कर दी जाएगी, जिस पर मेज पोश पड़ा होगा। उसके ऊपर एक चद्दर बिछा देंगे और जो आगे से ढका है और मेज के जो है आगे से ढक देंगे। मेज पर एक रोटी का टुकड़ा रखा होगा और मेज के नीचे एक तराजू रखा है, पर दिखाई नहीं देता, वो दिखाई नहीं देगा, ठीक है। म्याऊं म्याऊं की आवाज होती है और दाहिनी तरफ, दाहिनी तरफ बोलते हैं राइट हैंड साइड, मतलब सीधे हाथ की तरफ से काली बिल्ली और बाईं तरफ से सफेद बिल्ली प्रवेश करती है। प्रवेश मतलब एंट्री करेगी, राइट। अब क्या है, काली बिल्ली। काली बिल्ली क्या कह रही है वो आगे लिखा है, बिल्ली बहन नमस्ते। सफेद बिल्ली कहती है नमस्ते बहन नमस्ते। फिर काली बिल्ली बोलती है अच्छी तो हो। सफेद बिल्ली अच्छी क्या हूं, भूखी हूं। फिर काली बिल्ली मैं भी भूखी हूं। सफेद बिल्ली जवाब देती है खाने को कुछ ढूंढ रही हूं। काली बिल्ली कहती है उस खोज में मैं भी निकली हूं। खोज मतलब ढूँढने में। सफेद बिल्ली फिर कहती है मुझे महक रोटी की आती। महक मीन्स खुशबू, मुझे खुशबू, रोटी की जो खुशबू है वो आ रही है। काली बिल्ली कहती है हाँ मेरी भी नाक बताती पास कहीं है। सफेद बिल्ली कहती है रखी मेज पर है वो रोटी, लपकूं कोई आ ना जाए तो। वो कहती है कि मेज पर रखी है, मैं लपक लूं, पकड़ लूं क्या, कहीं कोई आ ना जाए। इतने में काली बिल्ली, तू डर मैं तो लेने चली। काली बिल्ली लपकती है और रोटी लेकर भागने लगती है। अब वो काली बिल्ली जो है रोटी लेकर भागने लगती है। सफेद बिल्ली एकदम से बोलते हैं ठहर, कहाँ भागी जाती है रोटी लेकर, रोटी मेरी। काली बिल्ली, रोटी तेरी, कैसे तेरी, रोटी मेरी। सफेद बिल्ली, मैं न दिखाती तो तू जाती। काली बिल्ली, अच्छा क्या मैं खुद ना देखती, क्या मेरी दो आँखें नहीं हैं।
डरती थी उस तक जाने में, जा डरपोक कहीं की, जा भग रोटी मेरी। सफ़ेद बिल्ली कहती है, रोटी कहे दे रही मेरी, मैं ले जाने तुझे न दूँगी। काली बिल्ली कहती है, देख राह से मेरी हट जा, ले जाऊँगी तुझे न दूँगी। सफ़ेद बिल्ली कहती है, देखूँ कैसे ले जाती है, जो पहले देखे हक उसका है रोटी पर। हक मीन्स अधिकार, है ना? तो कहते जो पहले देखेगा उसी को मिलनी चाहिए। काली बिल्ली पहले दौड़े, दौड़ के ले ले, पहले उसका हक रोटी पर, रोटी पर पहला हक मेरा। सफ़ेद बिल्ली, मैं कहती हूँ रोटी मेरी। काली बिल्ली, मैं कहती हूँ रोटी मेरी। और इस तरीके से दोनों लड़ने लगते हैं। दोनों झगड़ती हैं, रोटी मेरी रोटी मेरी कहकर एक दूसरे पर गुर्राती हैं। बंदर का प्रवेश। अब नाटक में क्या होता है, बंदर तीसरा पात्र आ रहा है, बंदर। बंदर, क्यों तुम दोनों झगड़ रही हो? तुम कहती हो रोटी मेरी, सफ़ेद बिल्ली से कहता है। और फिर काली बिल्ली से बोलता है, क्या बोलता है, तुम कहती हो रोटी मेरी, रोटी किसकी, मैं इसका फैसला करूँगा। चलो कचहरी, मेरे पीछे पीछे आओ। कचहरी बोलते हैं जहाँ पर किसी मुकदमे का फैसला होता है या किसी परेशानी का फैसला किया जाता है, उसे कचहरी बोलते हैं। बंदर दोनों से छीनकर रोटी अपने हाथ में लेकर चलता है, दोनों बिल्लियाँ पीछे पीछे जाती हैं। अब पहला दृश्य खत्म हो जाता है, पर्दा गिर जाता है। दूसरा दृश्य शुरू होता है, बंदर की कचहरी लगी होती है। बंदर मेज पर बैठा है, रोटी का टुकड़ा सामने रखा है, दोनों बिल्लियाँ मेज के सामने इधर उधर खड़ी हैं। बंदर सफेद बिल्ली से, बोलो तुमको क्या कहना है? सफेद बिल्ली, श्रीमान पहले मैंने ही रोटी देखी थी, इससे रोटी रोटी पर पूरा हक मेरा बनता है। बंदर काली बिल्ली से, बोलो तुमको क्या कहना है? काली बिल्ली, श्रीमान पहले मैं झपटी थी रोटी लेने, इससे रोटी पर मेरा हक पूरा बनता है। बंदर सफेद बिल्ली से, एक आँख से देखी थी या दो आँख से? सफेद बिल्ली, दो आँख से, दोनों आँखों से। बंदर काली बिल्ली से, एक टांग से झपटी थी कि दोनों टांगों से? काली बिल्ली, दो टांगों से, दोनों टांगों से। बंदर, तुम दोनों का था गवाह भी। गवाह मीन्स कोई तीसरा व्यक्ति जो ये सारी घटना देख रहा हो उसे गवाह बोलते हैं, जो बता सके कि हाँ कुछ ऐसा हुआ था। दोनों बिल्लियाँ, कहीं नहीं न कोई, कोई न कहीं, वो कहते हैं कोई भी नहीं था। बंदर, बात बरा, बराबर, बात बराबर, मेरा फैसला है कि रोटी तोड़ तोड़ कर तुम्हें बराबर दे दी जाए। मेरे पास धर्म कांटा है। धर्म कांटा मीन्स तराजू।
बंदर मेज के नीचे से तराजू निकाल लेता है, दो हिस्सों में तोड़कर दोनों पलड़ों पर रखता है और उठता है और उठाता है। एक पलड़ा नीचे रहता है और दूसरा ऊपर। होता है ना तराजू में कि जो वज़न ज़्यादा हो वो नीचे को हो जाता है और जो वज़न कम हो वो ऊपर को हो जाता है। बंदर, यह टुकड़ा कुछ भारी निकला, इसमें से थोड़ा खाकर हल्का कर दूँ। फिर तराजू उठाता है और पहला पलड़ा ऊपर और दूसरा पलड़ा फिर नीचे हो जाता है। बंदर, अब ओहो, यह दूसरा टुकड़ा भारी निकला, अब इसको थोड़ा सा खाकर हल्का कर दूँ, वो फिर खा लेता है। फिर तराजू उठाता है, अब पहला पलड़ा नीचे हो गया और दूसरा ऊपर। बंदर, अब ये टुकड़ा भारी निकला, टुकड़े भी कितने खोटे हैं। खोटे मतलब गड़बड़ करने वाले, एक दूसरे को छोटा दिखाने, दिखलाने में ही लगे हुए हैं। मुँह थक गया बार बराबर करते करते और तराजू उठा उठाकर मेरा हाथ भी थक गया, ऐसा बंदर बोलता है। बिल्लियों को बंदर की चालाकी का पता चल गया। हाथ मलती हुई बड़ी उदासी से एक दूसरे को देखते हैं। हाथ मलती हुई ये एक मुहावरा है, है ना। हाथ मलती हुई मतलब पछताना, ठीक है। उदास हुए एक दूसरे को देखते हुए, एक दूसरे को देखते हुए सफेद बिल्ली कहती है, आप थक गए, अब ना उठाएँ और तराजू। काली बिल्ली, बचा खुचा जो है दे दें, हम आपस में बांट खाएँगी। बंदर, नहीं नहीं, तुम फिर झगड़ोगी, मैं झगड़े की जड़ को ही काट देता हूँ। जड़ काटना भी एक मुहावरा है, मतलब नुकसान पहुंचाना। बचा खुचा भी खा लेता हूँ, मैं जड़ ही काट देता हूँ और बचा खुचा भी खा लेता हूँ, और वो बची खुची रोटी भी खा लेता है। खत्म। इतना कहकर बची खुची रोटी भी बंदर खा जाता है और तराजू लेकर भाग जाता है। दोनों बिल्लियाँ आपस में झगड़ा कर बैठी। बुद्धि अपनी खोटी, अब पछताने से क्या होता। बंदर हड़पा रोटी, हड़प लेना मतलब गायब कर देना या खा लेना। तो ये एक नाटक था जिसमें आपको पता चला कि किस तरीके से डायलॉग्स होते हैं। ये काली बिल्ली का डायलॉग, ये सफ़ेद बिल्ली का डायलॉग और ये बंदर का डायलॉग। अपने अपने डायलॉग बोलने होते हैं अपने अपने समय पर। राइट स्टूडेंट्स, मज़ा आया होगा आपको। चलिए कुछ अभ्यास प्रश्न हैं वो देखते हैं। लड़ाई झगड़ा, दोनों बिल्लियों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? उनके झगड़े का हल कैसे निकला? तो क्या जड़ थी, जड़ थी भाई उनकी झगड़े की? रोटी का टुकड़ा। और कैसे निकला हल? हल वल तो कुछ नहीं निकला और मजे से बंदर ने वो रोटी उनको बेवकूफ़ बनाकर खा ली। तुम किस किस के साथ अक्सर झगड़ते हो? किस किस के साथ झगड़ते हो? भाई मैं तो अपने दोस्तों के साथ या कभी कभी भाई बहनों के साथ भी झगड़ता हूँ। झगड़ते समय तुम क्या क्या करते हो? मैं ज़ोर ज़ोर से बोलता हूँ, और कभी-कभी धक्का भी देता हूँ और कभी-कभी मार भी देता हूँ। जब तुम किसी से झगड़ते हो तो तुम्हारा फैसला कौन करता है? भाई अगर दोस्तों से लड़ते हैं तो दोस्त ही हमारा फैसला कराते हैं, और अगर घर पे भाई बहनों से लड़ते हैं तो भाई मम्मी पापा में से कोई भी हमारा फैसला करा सकता है। लेह में लोग एक दूसरे को मिलने पर एक दूसरे को जूले कहते हैं। लेह में क्या है? एक जम्मू कश्मीर में एक जगह है लेह, राइट, उस जगह का नाम है लेह। वहाँ पर लोग एक दूसरे को मिलते समय नमस्ते नहीं कहते, क्या बोलते हैं? जूले। मिलने पर दोनों बिल्लियों ने एक दूसरे को नमस्ते कहती हैं। तुम इन लोगों से मिलने पर क्या कहती हो या कहते हो? तुम्हारी सहेली या दोस्त से मिलते हैं तुम क्या बोलते हैं? भाई हेलो बोलते हैं, हाय बोलते हैं, है ना। तुम्हारे शिक्षक को मिलते हैं तो या तो गुड सुबह मिलेंगे तो गुड मॉर्निंग, शाम को मिलेंगे तो गुड आफ्टरनून, है ना, या गुड इवनिंग, रात को मिलेंगे जाते समय तो गुड नाइट बोल देंगे, और नहीं तो नमस्ते भी चलता है। तुम्हारी दादी या नानी को प्रणाम करते हैं और बड़े भाई और बहन को हम नमस्ते कहते हैं। अब पता लगाओ कि तुम्हारे साथी कक्षा में कितने अलग-अलग तरीकों से नमस्ते कहते हैं। तो वो भी हाय, हेलो, नमस्ते, प्रणाम, है ना, इस तरीके से ही बोलते होंगे। तुम्हें क्या लगता है अगर बंदर बीच में नहीं आता तो तुम्हारी राय में रोटी किस बिल्ली को मिलनी चाहिए थी? अगर बंदर बीच में नहीं आता तो कायदा तो ये बनता कि दोनों ना लड़ते और आधी आधी रोटी बांट लेते हैं। और अगर फिर भी किसी एक को मिलनी चाहिए थी तो फिर वो मिलनी चाहिए थी जिसने बिल्ली ने रोटी उठाई थी, है ना, उसी को मिलनी चाहिए थी। बंदर ने बिल्लियों से यह सवाल क्यों पूछा होगा कि उन्होंने रोटी एक आंख से देखी थी या दोनों आंखों से, अथवा एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से? तो ये तो सिर्फ उसने अपने आप को ज़्यादा होशियार बताने के चक्कर में पूछा होगा, ऐसा कोई विशेष मकसद तो नहीं था, बस खाली उन लोगों को अपना इंप्रेशन डालने के लिए, अपना प्रभाव जमाने के लिए कि मैं बहुत अच्छा जज हूँ। बंदर बाट, कहानी का शीर्षक बंदर बाट क्यों है? क्यों है? क्योंकि भैया इसमें बंदर ही बांटने का काम कर रहा है, तो इसलिए उसका नाम बंदर बाट रखा है। तुम नाटक को क्या नाम देना चाहोगी या चाहोगे? भाई अगर मेरे हिसाब से होता तो मूर्ख बिल्लियां भी हो सकता था, है ना, या पछताती बिल्लियां भी हो सकता था, या बिल्लियां पछताई, कुछ भी हो सकता है। जो शीर्षक तुमने दिया है उसे सोचने का कारण बताओ। भाई हमने तो इसलिए सोचा क्योंकि लड़ने के बाद जब रोटी उन्हें नहीं मिली तो बिल्लियां पछताई रही थी, है ना। अब वो कहता है माप तोल। बंदर ने रोटी बराबर बांटने के लिए तराजू का इस्तेमाल किया। तराजू का इस्तेमाल चीज़ों को तोलने के लिए करते हैं। नीचे दी गई चीज़ों में से किन चीज़ों को तोलकर खरीदा जाता है? अब ये क्या है?
कैरोसिन हो सकता है, तेल, इसे तोल के खरीदते हैं, पपीते को भी तोल के खरीदते हैं, रबड़ को नहीं खरीदते हैं, तराजू को तोल के खरीदते हैं कभी कभी और कभी कभी वैसे पीस के हिसाब से भी ले लेते हैं, कपड़े को तोलते नहीं है, नापते हैं, केले को भी गिन के ले लेते हैं। ये क्या है? चावल है तो तोल के लेंगे, नारियल को पीस के हिसाब से लेते हैं, और ये फूल है, फूल को तोल के और पीस के हिसाब से दोनों तरीके से लिया जा सकता है। तोलते वक्त एक पलड़े में तोली जाने वाली चीज़ रखी जाती है और दूसरे में तोलने के लिए बाट। बाट किस धातु या चीज़ का बना होता है? बाट जो है ज़्यादातर तो लोहे का बना होता है, लेकिन कहीं कहीं हमें पीतल के भी छोटे छोटे पीले पीले से बाट दिखाई देते हैं। और कुछ को तो हमने इस तरीके से भी देखा है कि भाई वो पत्थर या ईंट का टुकड़ा भी बाट की तरह इस्तेमाल करते हैं, है ना? बाट तोली जाने वाली चीज़ का वज़न बताता है। वज़न किलोग्राम या ग्राम में बताया जाता है। पता करो बाज़ार में कितने किलोग्राम या ग्राम के बाट मिलते हैं। जैसे फल वाले, सब्ज़ी वाले या परचून की दुकान से पता कर सकते हैं। ये आप स्वयं भी करेंगे, अपने आप पता करेंगे बाहर जाकर। और वैसे आधा किलो, सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, पाँच किलो, दस किलो, एक किलो, बीस किलो, पचास किलो, सौ किलो तक के भी बाट होते हैं। बिल्लियों, वाह क्या खुशबू है। बिल्लियों को रोटी की महक आ रही थी। तुम्हें किन किन चीज़ों के पकने की महक अच्छी लगती है, ये भी आप स्वयं करेंगे। किस किस के खाने की? खाना जो भी पक रहा है, जैसे कभी छोले की, पनीर की, है ना, कि जिस भी चीज़ के पकने की, है ना, उसकी खुशबू आपको अच्छी लगती है, वो आप लिख सकते हैं। और किन किन चीज़ों में महक आती है जो खाने से जुड़ी नहीं है, जैसे कि साबुन की गंध, जूते की, पॉलिश की गंध, इसके अलावा परफ्यूम की, उसके अलावा धूप बत्ती जलने की, है ना, इस तरह की और किसके शैम्पू की, इस तरह की जो खुशबू आती है वो आप यहाँ पर खुद लिखेंगे। उसके बाद कहते हैं मुझे महक रोटी की आती। इस वाक्य को आप किस तरीके से लिख सकते हैं? मुझे रोटी की महक आती है। ठीक इसी प्रकार आपने नीचे के दिए हुए उनको लिखना है। उसी खोज में मैं भी निकली, मैं भी उसी को ढूँढने के लिए निकली हूँ। रखी मेज पर है वो रोटी, वो रोटी मेज पर रखी है। डरती थी उस तक जाने में, वहाँ तक जाने में डर लग रहा था। इसी तरीके से बाकी के दोनों भी आप करेंगे। एक और बंटवारा। अगले दिन दोनों बिल्लियों को एक तरबूज मिला। दोनों सोचने लगी इस तरबूज को कैसे बांटा जाए कि तभी फिर से बंदर आ गया। आगे क्या हुआ होगा? तो आगे क्या किया हुआ होगा? बंदर ने कहा होगा कि लाओ मैं तुम्हारा फिर से बंटवारा कर देता हूँ। मगर अब की बार बिल्लियों ने सोचा होगा कि नहीं, हम बंटवारा तुमसे नहीं करवाएँगे, बल्कि हम खुद ही इसे आधा आधा बांट लेंगे और बंदर मायूस होकर चला गया होगा, है ना। और अगर किसी के पास कोई दूसरा आइडिया होगा तो वो अपने आप यहाँ पर लिखेंगे। राइट स्टूडेंट्स, अब माथा पच्ची। माथा पच्ची मतलब दिमाग लगाना। अब यहाँ पर खूब सारी बिल्लियाँ हैं। अब वो कहता है, कट्टो बिल्ली बगीचे में अपने भाई बहनों के साथ खेल रही थी। इतने में बंदर ने उसकी तस्वीर खींच ली। तस्वीर देखकर बताओ, इनमें से कट्टो बिल्ली कौन सी है? अब ये उसकी फ़ोटो है, कट्टो बिल्ली की तस्वीर। अब आपने देख के बताना है कि ये बिल्ली कौन सी है। अब आपने इसमें से देख के अपने आप करना है काम। राइट स्टूडेंट्स मुखौट, अब लास्ट में दिया है मुखौटा। ये मुखौटा आप काट सकते हैं और उसके बाद ये आईज यहाँ से निकाल देंगे और ये छोटा सा ये वाला कट भी कर देंगे। और ये कहाँ, यहाँ पर और एक कोने में यहाँ पर थ्रेड बांधकर इसे अपने चेहरे पर लगाकर आप बिल्ली की तरह भी दिखाई दे सकते हैं। राइट और इसी प्रकार आप और मुखौटे, और जानवरों के मुखौटे भी बना सकते हैं। तो ये था एक नाटक, बंदर बांट। आशा है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Take care, stay at home, good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.